हे गाइस नमस्ते, welcome to my channel Sonu crypto. Athene network mining app के अंदर आप सबका इंतज़ार एक ही है कि कब इनका टोकन लिस्टिंग होगा और हम अपने ATH टोकन को कैसे विड्रॉल करें और प्रॉफिट बुक करें। तो यहाँ पे ATH जो Athene network वालों ने P2P trading का प्लेटफॉर्म इंट्रोड्यूस किया हुआ है, जिसके अंदर आप अपने ATH token sell कर पाते हो। बट यहाँ पे रूल्स चेंज हो चुके हैं जो आपको आगे वीडियो के अंदर बताने जा रहा हूँ। और यहाँ पे Athene network वालों ने बताया कि एक ATH टोकन की प्राइस पाँच डॉलर होने वाली है लिस्टिंग के टाइम पे। तो अभी मेन बात आती है एक ATH टोकन की प्राइस P2P trade के अंदर क्या चल रही है और थर्टी एक्स का पंप लिया है क्या एक ATH टोकन ने, वो आपको आगे वीडियो के अंदर पता चल जाएगा। सेकंड थिंग, आपके पास अगर पाई टोकन है या फिर पाई कॉइन है, उसको कैसे यहाँ पे आप ट्रेड कर पाओगे, मीन सेल या फिर बाई कर पाओगे, वो आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। Third thing, Athene network mining app के अंदर आप रोज़ाना डेली आप 10 लाख जेम टोकन कैसे अर्निंग कर पाओगे, वो आपको इस वीडियो के अंदर गाइड देने वाला हूँ। तो पूरी डिटेल इस वीडियो के अंदर रहेगी। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं कंप्लीट गाइड देने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखें। चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते जाएं और वीडियो पे अपना एक लाइक ज़रूर करते जाएं। तो हे गाइस, फर्स्ट थिंग, आप अभी तक के Athene network mining app के अंदर माइनिंग नहीं कर रहे हो ATH टोकन की और जेम टोकन की, तो अभी से माइनिंग स्टार्ट करो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी यहाँ पे मेन आता है P2P trading के बारे में, बट उससे पहले आपको यहाँ पे जो हॉडल का इवेंट है उसके बारे में बता देता हूँ, इसका बेनिफिट क्या है। इसके ऊपर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे अलग-अलग आपको पैकेजेस नज़र आएंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट का है, बट यहाँ पे आपके पास ATH टोकन होना चाहिए। जितना ज़्यादा ATH यहाँ पे आप होल्डर रखोगे उस हिसाब से आपको यहाँ पे जेम टोकन दिए जाएंगे। मैक्स यहाँ पे रखा गया है 10 लाख जेम टोकन, जो 1 मिलियन जेम टोकन होता है पर डे। आप कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हो वो आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से देख लो। आपको ये वाला सेक्शन के अंदर आके सिंपल सा सिलेक्ट करना है कौन सा पैकेज आपको चाहिए। टैप करते ही यहाँ पे टिक मार्क आ जाएगा। टिक मार्क आने के बाद आपको होडल का सेक्शन नजर आएगा, इसके ऊपर आपको करना है टैप। टैप करने के बाद नेक्स्ट पेज के अंदर आपको सिंपल सेंड OTP है, इसके ऊपर टैप कर देना है। आपके ईमेल एड्रेस जो रजिस्टर है Athene network mining app के अंदर, वहाँ पे कोड आएगा, वो यहाँ पे पेस्ट कर देना है। कंफर्म के ऊपर टैप करना है। ये आप कंफर्म के ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पे आ जाएगा कॉन्ग्रेचुलेशन, आपके जितने ATH है उस हिसाब से आपको जेम टोकन दिए जाएंगे एवरी 24 आवर्स के अंदर, ठीक है। तो ये आपके पास इससे कम है तो वो भी आप ट्राई कर सकते हो, अगर 10 है तो 10 ATH भी आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो अभी मेन इंपॉर्टेंट ये आता है कि ये होडल रखने का लॉकिंग है क्या? यस गाइस, 180 डेज़ के लिए लॉकिंग होने वाला है। यहाँ पे टाइमर आपका चलना स्टार्ट हो जाएगा। अभी यहाँ पे हमको मिलेगी जेम, इसके बेनिफिट क्या है? यहाँ पे आपको पता है कि एवरी 24 आवर्स के बाद यहाँ पे काउंटडाउन चलता रहता है, जहाँ पे आपके जितने जेम रहते हैं वो कन्वर्ट होते हैं आपके ATH टोकन के अंदर, और ATH टोकन को आप अपने P2P trading के अंदर यहाँ पे ट्रेड कर पाओगे और इंस्टेंट प्रॉफिट भी बुक कर पाओगे। यहाँ पे इनके P2P trading के अंदर आप ATH, जेम टोकन या फिर पाई टोकन तीनों ट्रेड कर पाओगे ईजिली। तो ऑलरेडी मैंने कैसे ट्रेड करना है उसकी वीडियो प्रोवाइड की थी, बट यहाँ पे अभी P2P trade के अंदर कुछ जो रूल्स चेंज हुए हैं जो आपको जानने को मिलने वाले हैं। तो अभी P2P trading के लिए आप P2P के ऊपर टैप कर दोगे। टैप करने के बाद ये वाला सेक्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना, आपके पास अकाउंट नहीं है तो जाके ज़रूर रजिस्टर कर लेना। रजिस्टर कैसे करना है, यहाँ पे ट्रेडिंग कैसे होती है, उन सब के बारे में एक वीडियो प्रोवाइड की है जो आपको टैग कर दूंगा, जो आपको टू टू थ्री मंथ्स पहले आई थिंक प्रोवाइड की थी या फिर उससे भी पहले। रजिस्टर के ऊपर टैप करोगे, यहाँ पे सेक्शन के अंदर ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करना है आपको रजिस्टर करने के लिए एथने P2P के अंदर ईमेल एड्रेस रहेगा जो Athene network mining app में यूज़ करो। पासवर्ड, कंफर्म पासवर्ड सब कुछ डाल के यहाँ पे रजिस्टर के ऊपर टैप कर देना है, टिक पे वगैरह क्लिक करके, ठीक है। तो ये कंप्लीट होने के बाद आपको कर लेना है लॉगिन। तो यहाँ पे क्लियरली बैनर में शो हो रहा है कि आप पाई टोकन को भी यहाँ पे एथने के P2P के अंदर ट्रेड कर पाओगे। अभी यहाँ पे मेन बात आती है, एक ATH टोकन की प्राइस क्या चल रही है, एक पाई कॉइन की प्राइस क्या चल रही है जब हम सेल करने जाएंगे। तो सेल के ऊपर आप टैप करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो एक ATH टोकन की प्राइस यहाँ पे अभी फ़िलहाल में 0.2 डॉलर चल रही है और वो ही पहले बहुत ही कम चल रही थी, जो आपको आगे आपको दिखाने वाला हूँ। सेकंड थिंग, यहाँ पे पाई टोकन है, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे पाई टोकन सेल हो रहा है 0.26 डॉलर के अंदर। तो यहाँ पे फर्स्ट आपको ट्रेड करने से पहले रजिस्टर करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको दोनों वॉलेट लिंक करना पड़ेगा, पाई का भी और ATH Athene network mining app भी। तो वो कैसे करना रहता है, यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना रहता है, ओवरव्यू सेक्शन के ऊपर टैप करना रहता है। टैप करने के बाद आपको एथने ऐप को यहाँ पे लिंक करने के लिए Athene Network ऐप का अंदर जो रजिस्टर किया है वो ईमेल एड्रेस यहाँ पे प्रोवाइड करना रहता है। उसके बाद pi network को लिंक करने के लिए यहाँ पे पाई पी आई लिंक अकाउंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे पाई वॉलेट एड्रेस यहाँ पे पेस्ट करना है। कौन सा रहता है कि आपकी अगर pi network के अंदर kyc कंप्लीट हो चुकी है तो आपको पाई ब्राउजर के अंदर जाके वहाँ पे वॉलेट सेक्शन नज़र आता है, वहाँ से वॉलेट को कॉपी कर लेना एड्रेस। समझो ये pi network का आपका वॉलेट है, यहाँ पे आने के बाद ये मेन नेट होना चाहिए, इतना ध्यान रखो। और यहाँ पे मेन नेट होने के बाद यहाँ पे वॉलेट एड्रेस है, इसके ऊपर टैप करके आपको करना है कॉपी। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पे आके करना है पेस्ट और सेव के ऊपर टैप कर देना है, ठीक है। तो ये दोनों आपको स्टार्टिंग में करना ज़रूरी है, नहीं तो आप यहाँ पे रजिस्टर के बाद अकाउंट लिंक नहीं करोगे तो यहाँ पे P2P trade नहीं कर पाओगे दोस्तों, ठीक है। तो अभी मेन बात आती है, मैं यहाँ पे अभी सेल करूँगा नहीं करूँगा, तो उसका रीज़न वगैरह बता देता हूँ। इन्होंने एक ऑफिशियल ट्वीट की थी, के अंदर इन्होंने मेंशन किया था कि पहले जो प्राइस थी ATH की वो 0.01 डॉलर थी और वो बढ़ के अभी 0.26 डॉलर हो गई है। तो लगभग वो गाइस बीस एक्स, ट्वेंटी एक्स प्राइस पंप हुई है, ठीक है। अभी यहाँ पे एक और चीज़ इन्होंने मेंशन की, जब ये एक्सचेंज के अंदर लिस्टिंग होगा तब पाँच डॉलर तक भी प्राइस जा सकती है। तो मैं पाँच डॉलर का इंतज़ार नहीं करने वाला गाइस, आप सबको पता है कोई भी माइनिंग रहती है वो जब भी लिस्ट करती है तो वो वेस्टिंग लगाती है, ठीक है। तो मतलब 75% वेस्टिंग रहेगा, सिर्फ 25-20% अनलॉक करके देंगे। उसके हिसाब से हम है कि पी टू पी ट्रेड के अंदर ही इनिशियली अगर ATH टोकन की प्राइस दो से तीन डॉलर भी चली गई तो मैं यहाँ पे सेल कर दूंगा, ठीक है, एथने के पी टू पी के अंदर। क्योंकि यहाँ पे हमको एक बेनिफिट मिलेगा एथने पी टू पी के अंदर, वो गाइस क्या है, वो यहाँ पे हमको हंड्रेड परसेंट जितने हमारे टोकन है वो पूरे के पूरे हम यहाँ पे सेल आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से मैं आपको ये बता रहा हूँ मैं क्या करने वाला हूँ करके, ठीक है। तो अभी मेन इंपॉर्टेंट बात ये भी आती है, यहाँ पे आप वॉलेट सेक्शन के ऊपर क्लिक करोगे, आपको क्या डिपॉजिट करना है या फिर विड्रॉल करना है, यहाँ पे आपको दो सेक्शन नज़र आते हैं। एक बार आपको वॉलेट यहाँ पे लिंक करना पड़ेगा, एक तो pi network का, उसके बाद eight Athene network mining app को, ठीक है। दोनों यहाँ पे लिंक करोगे उसके बाद ही ये सब ऑप्शन आपको आने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डिपॉजिट सेक्शन है, इसके ऊपर आप टैप करके यहाँ पे पाई टोकन को डिपॉजिट करना चाहते हो तो पाई सिलेक्ट कर लेना आपको। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपल सा एक काम करना है, ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद पाई सिलेक्ट करोगे, आपने लिंक पाई अकाउंट कर लिया है तो यहाँ पे आपको सिंपल एड्रेस आएगा कॉपी करने का, कॉपी करके पाई टोकन को यहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हो। अभी ATH टोकन और जेम टोकन को कैसे डिपॉजिट करना है वो जान लो। उसके लिए आपको आ जाना है Athene network mining app के अंदर। यहाँ पे आपको एक सेक्शन नज़र आएगा वॉलेट का नीचे, ठीक है। वॉलेट का सेक्शन नज़र आ गया, ये वाला वॉलेट सेक्शन क्लिक कर लिया। यहाँ पे सेंड का ऑप्शन आएगा। आपके पास अगर USDT वगैरह है तो यहाँ पे विड्रॉल पे क्लिक करके विड्रॉल कर सकते हो, बट आपके पास ATH या फिर जेम है तो सेंड है, इसके ऊपर टैप करना है। यहाँ पे टैप करने के बाद यहाँ पे आपको आएगा डिपॉजिट P2P, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शन आता है, जेम करना है तो जेम, ATH करना है तो ATH। तो ATH सिलेक्ट कर लो, कितना भेजना है वो यहाँ पे लिख दो, हंड्रेड, टू हंड्रेड या थाउजेंड, ठीक है। यहाँ पे फीस कितनी लगेगी, थर्टी ATH की लगने वाली है। यहाँ पे आपका eight Athene P to P account show होगा। क्यों शो होगा, आपने अगर एथने पी टू पी के अंदर अपना Athene network mining app link किया है ईमेल एड्रेस के थ्रू, तभी यहाँ पे शो होगा। यहाँ पे फिर सेंड OTP के ऊपर टैप कर देना है और वो OTP को आपको सिंपल यहाँ पे पेस्ट कर देना है, सेंड के ऊपर टैप करना है। अभी ये टैप करते ही आपका है कि यहाँ से ATH token P2P trading platform के अंदर नहीं जाएगा। बट वही चीज़ थ्री मंथ पहले, थ्री टू फोर मंथ पहले ये सब चीज़ें वहाँ पे आप इजीली डिपॉजिट कर पाते थे ATH टोकन को। अभी क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि regarding new guidelines, new rule आए इनके। रूल क्या है कि आपके पास दो डायमंड पैकेज एटलीस्ट होना चाहिए Athene network के P2P को सिस्टम को एक्सेस करने के लिए। तो आप बोलोगे ये रूल है तो हम क्या करें। देखो दोस्तों, जो भी है कि रूल्स न्यू न्यू आते हैं वो चेंज भी हो सकते हैं। तो अभी के लिए ये रूल्स है, आगे जाके ये रूल्स वैलिड ही ना हो और ये रूल चेंज हो जाए, ठीक है। तो आप या तो इंतज़ार कर सकते हो थोड़ा, और या फिर आपके पास ज़्यादा ATH टोकन है तो आप सिर्फ इंतज़ार करो पी टू पी प्लेटफॉर्म के अंदर एटलीस्ट दो से तीन डॉलर वर्थ का एक ATH टोकन बने, ठीक है। सेकेंड थिंग, ATH टोकन की प्राइस क्यों बढ़ रही है पी टू पी के अंदर? रीज़न सिंपल है, ये वाला जो डायमंड सेक्शन का इन्होंने यहाँ पे लगा चुके हैं, इस वजह से प्राइस बढ़ रही है। क्यों वो जानो।
यहाँ पे आप आते ही इनका एक प्रीमियम करके ऑप्शन रहता है, आप सबको पता है कि प्रीमियम बाई कर लिया तो kyc की जरूरत नहीं है, सब एक्सेस करो। बट यहाँ पे अभी इन्होंने चेंजेस किया है, प्रीमियम के ऊपर टैप करोगे तो आप सबके पास यहाँ पे ब्रॉन्ज रहेगा, मेरे पास भी सेम है। पहले तीन डॉलर का था, अभी चार डॉलर का हो गया। बट यहाँ पे इन्होंने क्या बोला, अगर आपको पी टू पी प्लेटफॉर्म के अंदर डिपॉजिट करना है ATH या फिर जेम टोकन को, तो आपको डायमंड पैकेज वो भी एक नहीं दो दो लेना पड़ेगा, जिसकी वर्थ होती है सिक्स सिक्सटी डॉलर। तो इतना तो पैसा है कि लगाने से कोई फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि आपके पास इतने टोकन भी नहीं है इतने वर्थ के। तो इसलिए बोला प्राइस बढ़ने दो, उसके बाद ये रूल भी चेंज हो जाएंगे, ये डायमंड वाला सेक्शन रहेगा भी नहीं। तो रूल जब चेंज हो जाएगा तब जाके आप अपने ATH P2P के अंदर सेल करके प्रॉफिट बुक कर सकते हो। सेकंड थिंग, ATH token की P2P के अंदर प्राइस क्यों बढ़ रही है, रीज़न यही है, छः सौ साठ डॉलर डाल के कोई भी P2P के अंदर ट्रेड नहीं करना चाहेगा, ठीक है। तो सिंपल सा जो भी है आपको मैं डिटेल में इस वीडियो के अंदर समझा चुका हूँ, कोई भी हाइडिंग वगैरह नहीं रखी है मैंने, जो भी है डायरेक्टली आपको बता चुका हूँ। फिर भी यहाँ पे फ्री में माइनिंग करो, क्योंकि लिस्टिंग के टाइप पे तो कुछ ना कुछ मिलेगा। अब अगर आपके पास ज़्यादा ATH है और एक ATH token P2P के अंदर अगर एक से दो से तीन डॉलर तक है, तब जाके, ठीक है, तब जाके आप क्या कर सकते हो, इसको वो साठ सिक्स सिक्सटी वाला डॉलर का है वो भी बाय करके आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो, क्योंकि ओवरऑल आपका प्रॉफिट होने वाला है। बट अभी कुछ करके मतलब नहीं है, तो अभी कुछ करने मत जाओ पी टू पी ट्रेड वगैरह, ठीक है। अगर कुछ अपडेट आएगी, कुछ चेंज रूल की और, तो आपको मैं अपडेट दे दूंगा अपने Telegram channel के अंदर। मेक श्योर करो हमारे Telegram channel Join कर लो, जिसकी लिंक सिर्फ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, take care and bye. I hope आपको वीडियो पसंद आए रहेगी।